हेलो गाईज, नमस्ते, सदसे काल, सलामों अलाइकुम और आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छी जगह लेके चल रही हूँ और मैं उसके बारे आपको क्या बताओं कि आप आपको ये चीज मैं वही पे जाके मतलब दिखाऊंगी कि ये देखे मैंने एक न्यू हाउस लिया हुआ है द्वारिका में तो हम वहाँ पे जा रहे हैं बच्चों को लेके जा रहे हैं और मैं चाहती हूँ कि आपको भी मैं मतलब दिखाऊंगी वो जगह कितनी अच्छी है और इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है अब बच्चे मैंना कर रहे थे कि नहीं आपने वीडियो मत बनाओ और मत ढालना जब हम सिफ्ट कर जाएंगे तब वहां ढालना लेकिन मैंने ये सोचा कि नहीं आप से क्या छूपाना आप मेरे फैmbly हो मेरे फ्रेंड्स हो तो इसलिए मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि अब मैं वहां जा रही हूँ बच्चों को लेके जा रही हूँ और फिर वहां मैं अपने फ्लोर का मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने जो मकान लिया है काफी अच्छा मतलब मकान है दो सोगज का है और उसके पयाना कूछe change हमने करवाने हैं के चेंजस उसमें करवाने हैं जैसे kitchen वगेरा का हो गया और bathroom वगेरा का हो गया जो थे उसको मैंने मतलब अपने हिसाब से मैंने रोक रखा था ने जो यह है जो लगानी है वो Met in बच्ची आएंगे उस हिसाब से आपने उसको install करना और गाइस मैं तो बहुत खुश हूँ और इस खुशी को मैं आप लोगों के साथ साजा करना चाह रही थी तो अब मैं आ चुके फ्लोर पे तो अब यह देखिए यह मेरा जैसे हम अंदर आते हैं ड्राइंग रूम बोलिए यह देखिए यह टीवी का यहां पे पैनल लगेग सात्वे अल्मीरा भी है काफी अच्छा मतलब लोकेशन है और इВотर का यह देखिए यह हमारा बीग सांप नहिए मीरा पिछन यहुथ के बाद यह में यह मेरा यह दूसरा कमरा मतलब इसमें इसके अंदर पांच कमरें हैं और इस साथ कम्रों में इथ नहीं का सब्सक्राइब है कर्षमंत पर यह करिशम्त है सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर्षमेब कमरा है तो ये दिखिए ये कमरी का लोकेशन आपको कितना प्यारा सा लग रहा है और साथ में अलमारिया वगरा है और जो ये जो है ना ये जो चीज है ये मैंने रोक के रखा हुए बातरूम वगरा इसके अंदर दो तीन बातरूम है जो आपको मैंने दिखाया अभी फाइन का लोकेशन है यह देखे बाहर जो बेगा है ना जो बाहर बाल को नी है वो है और एक मैं आपको बताओ कि यह जो है 130 गज कैसा ता आप मुझे जरूर बताए थैंक यू